जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे प्राण यानी परमानेंट अकाउंट नंबर, जिसको पीएफ नंबर बोलते हैं, पीएफ अकाउंट नंबर, उसका स्टेटस कैसे चेक करेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ से गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद आपको यहाँ पे एनएसडीएल प्राण एक टाइप करना है नाम, जिससे आपका सबसे पहले ऊपर इलेक्ट्रॉनिक एनपीएस के नाम से एक वेबसाइट दिखेगा एनएसडीएल का। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जो है कि प्राण का परमानेंट अकाउंट नंबर का एक ऑफिशियल वेबसाइट एनपीएस के नाम से आपको खुलेगा, nation national pension system trust. अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद रजिस्ट्रेशन ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों रजिस्ट्रेशन ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद थोड़ा देर वेट करेंगे। अब आपको यहाँ पे मिलेगा ओटीपी ऑथराइजेशन का option, e signature view, subscriber registration form, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक्नॉलेजमेंट नंबर यहाँ पे जो आपको मिला हुआ है, जब आप रजिस्टर्ड किए होंगे तो आपको ये नंबर प्राप्त हुआ होगा। अब दोस्तों यहाँ पे वो नंबर हम टाइप कर लेते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे डेट टाइप करना है कि किस डेट को आपने अप्लाई किया था। उसके बाद आपको डेट ऑफ बर्थ टाइप करना है कि डेट ऑफ बर्थ आपका क्या है। तो जो भी डेट ऑफ बर्थ आप डाले होंगे वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ से आप चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद ये कैप्चा में ऐड करके आपको जोड़ देना है, जैसे 53 + 3 इक्वल टू 56 और सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जैसा सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका स्टेटस यहाँ पे प्राण का दिख जाएगा कि आपका प्राण कहाँ तक यहाँ पे गया हुआ है। तो आपने जो वेरीफाई किया था, जो भी आपने रजिस्टर्ड किया था, वो आपका यहाँ तक पहुँच चुका है। वेरिफिकेशन अभी बाकी है, ऑथोराइजेशन है, प्राण जनरेशन और प्रोसेस कंप्लीट होने में आपका भी चार स्टेप बाकी है। तो इस तरह से आप अपना स्टेटस को खुद से चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसी तरह के कंटेंट के लिए वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए।